हेलो दोस्तों, मैं अमन कुमार बीएससी की क्लास में आप लोगों का मोस्ट welcome है। तो आज हमारा टॉपिक रहेगा BSc 2nd year Zoology का सेकेंड पेपर, जिसमें आज हम देखेंगे Geological time scale के बारे में, जो कि यह पेपर के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Geological time scale को समझने से पहले हम एक एग्जांपल देख लेते हैं। तो जैसे मनुष्य की लाइफ होती है जन्म से लेकर मृत्यु तक, तो उनकी पूरी लाइफ को टाइम के अकॉर्डिंग जो उनकी बॉडी में परिवर्तन देखा गया, तो उस पूरे लाइफ को टाइम के अकॉर्डिंग डिवाइड कर दिया गया। जैसे देख लेते हैं, जो जन्म से लेकर छः वर्ष तक की आयु को हम बोलते हैं शिशुअवस्था, और छः वर्ष से बारह वर्ष तक की आयु को हम बोलते हैं बाल्यावस्था, और बारह वर्ष से अट्ठारह वर्ष तक की आयु को हम बोलते हैं किशोरावस्था, और अट्ठारह वर्ष से मृत्यु तक की अवस्था को हम बोलते हैं वयस्क अवस्था। तो ये जो डिवाइड किया गया है, ये टाइम के अकॉर्डिंग जो उनकी बॉडी में परिवर्तन देखा गया उसी के बेस पर इनको अवस्थाओं में डिवाइड कर दिया गया, जिसे हम बोलते हैं मानव की अवस्था। ठीक उसी प्रकार से पृथ्वी पर जीवन कब शुरू हुआ या पृथ्वी पर जीवन जब से संभव हुआ उस टाइम से लेकर अब जो टाइम चल रहा है, इस पूरे टाइम में एनिमल्स का विकास कैसे हुआ, उनके पूर्वज दिखते कैसे थे और उनकी बॉडी में जो परिवर्तन देखने को मिला, इस पूरे टाइम को एराज में डिवाइड किया गया और एराज को पीरियड में डिवाइड किया गया और पीरियड को इपोच में। जिस तरह से ईयर्स को मंथ में और मंथ को वीक्स में और वीक्स को डे में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक उसी प्रकार से इस टाइम को एराज में डिवाइड किया गया और एराज को पीरियड में डिवाइड किया गया और पीरियड्स को इपोच में डिवाइड किया गया। ठीक, इस पूरे टाइम में एनिमल्स का विकास कैसे हुआ उसी को दर्शाया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो geological time scale, the first geological time scale was developed by Giovanni Ordina in सत्रह सौ साठ। गियोवानी ऑर्डिना नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने Geological time scale को बनाया था। ठीक है, और दूसरा पॉइंट हम देख लेते हैं, the geological time scale is divided into following era. ये Geological time scale जो है ये एराज में डिवाइड है और एराज डिवाइडेड इनटू पीरियड और एरा को पीरियड में डिवाइड किया गया है और पीरियड्स डिवाइडेड इनटू इपोच और पीरियड्स को इपोच में डिवाइड किया गया है। ठीक है, अब हम Geological time scale का एक ओवरव्यू देख लेते हैं।
तो इस Geological time scale को पांच एराज में डिवाइड किया गया है, जिसमें पहला हमारा है आर्कियोजोइक एरा और दूसरा हमारा प्रोटीरोजोइक एरा है और तीसरा हमारा पैलियोजोइक एरा है और चौथा मीसोजोइक एरा और पांचवा सीनोजोइक एरा। तो पहला हम देख लेते हैं आर्कियोजोइक एरा। 300 करोड़ ईयर एगो, यानी कि ये 300 करोड़ वर्ष पहले प्रारंभ हुआ और इस एरा में जो है लाइफ का कोई एविडेंस देखने को नहीं मिला था। इसमें केवल रॉक्स का निर्माण हुआ था। जैसे पृथ्वी पर पहले ढेर सारे उल्का पिंड आके टकराते थे और ढेर सारे ज्वालामुखी का विस्फोट होता था और उसके बाद तेज बारिश हुई, जिससे कार्बनिक मटेरियल तथा मिट्टी एकत्रित होते थे और उनका एक लेयर के रूप में जमा होता गया, जो कि आगे चलकर वो रॉक्स के रूप में निर्माण हो गए, जिससे आगे चलकर वह रॉक्स के रूप में दिखाई दिया। ठीक, तो आर्कियोजोइक एरा में केवल रॉक्स का निर्माण हुआ था। अब दूसरा पॉइंट हमारा प्रोटीरोजोइक एरा। तो ये प्रोटीरोजोइक एरा जो है डेढ़ सौ करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और इस एरा में लाइफ का कोई एविडेंस देखने को नहीं मिला था। इसमें जो है उस रॉक्स जो इसमें दिखाई दिए थे उसी रॉक्स पर यूनिसेलुलर जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं उन्हीं के फॉसिल्स उस रॉक्स पर दिखाई दिए थे इस प्रोटीरोजोइक एरा में। ये दोनों एरा हमारे पेपर के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि इसमें लाइफ का कोई खास एविडेंस देखने को नहीं मिला। और ये पैलियोजोइक एरा और मीसोजोइक एरा और सीनोजोइक एरा, ये तीनों एरा हमारे पेपर के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो इनको हम डिटेल में स्टडी करेंगे और नोट्स बनाते हुए। तो पहले हम इन तीनों एरा के ओवरव्यू देख लेते हैं। वैसे तो पैलियोजोइक एरा सत्तावन करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ था और लगातार चौंतीस करोड़ ईयर तक चला और इस टाइम में जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखने को मिले उनको पैलियोजोइक एरा में रखा गया। ठीक है, और पैलियोजोइक एरा को सिक्स पीरियड में डिवाइड किया गया। तो इसमें पहला हमारा है कैम्ब्रियन पीरियड। तो यह पीरियड जो है सत्तावन करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार सात करोड़ ईयर तक चला। ठीक है, तो इसमें जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन हुए उनको कैम्ब्रियन पीरियड में रखा गया। और दूसरा हमारा है ऑर्डिविशियन पीरियड। यह पीरियड जो है पचास करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार छः से सात करोड़ ईयर तक चला और इस टाइम में जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखने को मिले उनको ऑर्डिविशियन पीरियड में रखा गया। तो ये पूरा जो है इसको टाइम को घटाते हुए चलेंगे और स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। ठीक है, ये एक सीरियल वाइज से लिखा गया है। तो तीसरा जो हमारा है सिलूरियन पीरियड। तो ये जो है तिरालीस से चौवालीस करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार तीन दशमलव पाँच से चार दशमलव पाँच करोड़ ईयर तक कंटिन्यू चला और इसमें जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखने को मिले उनको सिलूरियन पीरियड में रखा गया।
और अगला पॉइंट हमारा है डिवोनियन पीरियड। तो ये जो है उनतालीस दशमलव पाँच करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार पाँच करोड़ ईयर तक चला। और इसमें जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखने को मिले उनको डिवोनियन पीरियड में रखा गया। पांचवा हमारा है कार्बोनिफेरस पीरियड। तो ये पीरियड जो है चौंतीस दशमलव पाँच करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार छः दशमलव पाँच करोड़ ईयर तक चला। तो इस तो इस टाइम में जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखने को मिले उनको कार्बोनिफेरस पीरियड में रखा गया। ठीक है, और अगला पॉइंट हमारा आता है पर्मियन पीरियड। तो ये पीरियड जो है अट्ठाईस करोड़ पहले प्रारंभ हुआ और लगातार पाँच करोड़ ईयर तक चला और जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखने को मिले उनको पर्मियन पीरियड में रखा गया। तो ये प्रोटीरोजोइक एरा सिक्स पीरियड में डिवाइड है। अब इसके बाद हमारा आता है मीसोजोइक एरा। तो मीसोजोइक एरा जो है तेईस करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार सत्रह करोड़ ईयर तक चला। ठीक है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो पैलियोजोइक एरा था यह सत्तावन करोड़ पहले प्रारंभ हुआ, लगातार चौंतीस करोड़ ईयर तक चला, यानी कि जो टाइम बचा वो तेईस करोड़ ईयर बचा। अब इस तेईस करोड़ में मीसोजोइक एरा स्टार्ट हुआ जो कि सत्रह करोड़ ईयर तक कंटिन्यू चला। इस मीसोजोइक एरा को थ्री पीरियड में डिवाइड किया गया है, जिसमें पहला हमारा है ट्राइसिक पीरियड। तो ट्राइसिक पीरियड जो है वो तेईस करोड़ पहले प्रारंभ हुआ और लगातार तीन दशमलव पाँच से चार करोड़ ईयर तक कंटिन्यू चला। और इस पीरियड में जितने भी एनिमल्स में डेवलपमेंट देखा गया या जो जो परिवर्तन हुआ उनको ट्राइसिक पीरियड में रखा गया। ठीक है, अगला पॉइंट हमारा आता है जुरेसिक पीरियड। तो जुरेसिक पीरियड जो है उन्नीस से उन्नीस दशमलव पाँच करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार पाँच दशमलव चार से पाँच दशमलव नौ करोड़ ईयर तक कंटिन्यू चला। ठीक, और इस टाइम में जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखे गए उनको जुरेसिक पीरियड में रखा गया। और अगला पॉइंट हमारा आता है क्रेटेशियस पीरियड। तो ये पीरियड जो है तेरह दशमलव छः करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार सात दशमलव एक करोड़ ईयर तक कंटिन्यू चला। और इस पीरियड में जित और इस टाइम में जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखे गए उनको क्रिटेशियस पीरियड में रखा गया। तो अब इसके बाद हमारा आता है सीनोजोइक एरा। तो सीनोजोइक एरा को दो पीरियड में डिवाइड किया गया है, जिसमें पहला हमारा है टर्टेरी पीरियड और दूसरा हमारा है क्वाटरनरी पीरियड। तो जो टर्टेरी पीरियड है ये छः दशमलव पाँच करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार छः दशमलव तीन दो करोड़ ईयर तक कंटिन्यू चला। टर्टेरी पीरियड को पांच इपॉच में डिवाइड किया गया है। ठीक, जिसमें पहला हमारा आता है पैलियोसीन इपोच, जो कि 6.5 करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार 80 लाख ईयर तक चला। ठीक, तो इस टाइम के बीच जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखे गए उनको पैलियोसीन इपोच में रखा गया। और दूसरा हमारा आता है इयोसीन इपोच, जो कि 5.7 करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ था और लगातार 1.2 करोड़ ईयर तक चला। और इस टाइम के बीच जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखे गए उनको इयोसीन इपोच में रखा गया। और नेक्स्ट हमारा आता है ओलिगोसीन इपोच, जो कि 4.5 करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार 1.9 करोड़ ईयर तक चला। और इस टाइम के बीच जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखे गए उनको ओलिगोसीन इपोच में रखा गया। और नेक्स्ट हमारा आता है मियोसीन इपोच, जो कि 2.6 करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार 1.10 करोड़ ईयर तक चला। और इस टाइम के बीच जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखे गए उनको मियोसीन इपोच में रखा गया। और नेक्स्ट हमारा आता है पैलियोसीन इपोच, जो कि 1.5 करोड़ ईयर पहले प्रारंभ हुआ और लगातार 1.32 करोड़ ईयर तक चला। और इस टाइम के बीच जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखे गए उनको पैलियोसीन इपोच में रखा गया। अब इसके बाद हमारा स्टार्ट होता है क्वाटरनरी पीरियड, जो कि बचा हुआ टाइम 18 लाख है। तो जो क्वाटरनरी पीरियड है ये 18 लाख ईयर पहले प्रारंभ हुआ और इसको दो इपोच में डिवाइड किया गया, जिसमें पहला हमारा है प्लीस्टोसीन इपोच, जो कि 18 लाख वर्ष पहले प्रारंभ हुआ और लगातार 7 लाख वर्ष तक चला। और इस टाइम के बीच जितने भी एनिमल्स में परिवर्तन देखे गए उनको प्लीस्टोसीन इपोच में रखा गया। और नेक्स्ट हमारा आता है रिसेंट और होलोसीन इपोच, जो कि ये 11 लाख पहले प्रारंभ हुआ और ये लगातार चलता रहा, जिसे हम मानव का युग बोलते हैं। तो ये था हमारा Geological time scale का ओवरव्यू। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks.